हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, गाजर का हलवा, गाजर की बर्फ़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, पर मैं आज आपके लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ गाजर की, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। और फ्रेंड्स, आपकी फैमिली में सभी को ये रेसिपी इतनी ज़्यादा पसंद आएगी तो सभी लोग आपको बार बार बनाने की डिमांड करेंगे। अंदर से इतनी ज़्यादा जूसी होती है, टेस्टी बनके तैयार होती है। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा देर ना करते हुए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए, जिससे आपको रेसिपी अच्छी तरीके से समझ में आए। तो फ्रेंड, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले ली है तीन से चार गाजर और इसको मैंने अच्छे से छील के और वॉश कर लिया है। और आपके पास मोटी वाली है तो आप यहाँ पे तीन गाजर का यूज़ कीजिए। और अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हम इनको कट कर लेंगे। तो मोटी है तो उनको चार पीसेस में मैंने कट कर लिया है। तो अब हमें लेना है एक मिक्सी का जार, उसमें हम गाजर को डाल देंगे और इसको हम अच्छी तरीके से पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दूध का यूज़ किया है, पानी का यूज़ नहीं करना है और इसको फाइनली इस तरीके का हमें पेस्ट जैसा बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने गाजर को पीसने के लिए इस कटोरी से एक कटोरी दूध का यूज़ किया है और इसको बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके का। अब हमें क्या करना है, मैंने उसको एक बाउल में निकाल लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी सूजी। तो मेरे पास मोटी वाली थी, उसको मैंने यहाँ पे मिक्सी के जार में डाल के अच्छी तरीके से फाइन पाउडर बना लिया है। उसके बाद हम उसको गाजर में डाल देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, इसमें हम ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी। तो मैं यहाँ पे चार चम्मच पिसी हुई चीनी का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे साबुत चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आ, मैं यहाँ पे चार चम्मच का यूज़ किया है। आप थोड़ा मीठा चाहते हैं तो आप थोड़ा सा ज़्यादा भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसको चाशनी में बाद में डिप करेंगे तो ये हमारे लिए परफेक्ट रहेगी, तो ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। तो देखिए मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। उसके बाद अब हम इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे और आगे की प्रोसेस कर लेंगे। बाद फ्रेंड्स, मैंने लिया है यहाँ पे एक बर्तन, उसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो फ्रेंड्स, चीनी मैंने यहाँ पे आप देख सकते हैं डेढ़ कटोरी यूज़ की है और डेढ़ कटोरी चीनी में फ्रेंड्स हमें दो कटोरी पानी का यूज़ करना है। तो यहाँ पे मेज़रमेंट का आपको ध्यान रखना है। और इसी तरीके से मैंने यहाँ पे दो कटोरी देखिए पानी डाल दिया है। और अब हमें क्या करना है, हाई फ्लेम पे हमें अच्छी तरीके से चीनी को मेल्ट कर देना है और उसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से उबाल आने देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी जो चीनी है अच्छी तरीके से ये उबलने लग गई है और इसी तरीके से इसको हम बीच बीच में चलाते हुए पका लेंगे। और जिस तरीके का शहद होता है ना, उसी तरीके का हम इसको चिपचिपी सी एक चाशनी बना लेंगे। कह सकते हैं एक तार की चाशनी बना लेंगे, क्योंकि चाशनी जो है ना बाद में भी ये काफ़ी गाढ़ी हो जाती है। तो देखिए ये इस तरीके की चिपचिपी सी हो गई है और अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। और आप चाहें तो यहाँ पे बीच में इलायची पसंद है तो आप इलायची का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे इलायची का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को इलायची पसंद नहीं है। तो चलिए अब हम इसको साइड में कर देंगे। तो आप देखिए इस तरीके से ये चिपचिपी सी है। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो अब हमने जो गाजर का जो बैटर बना के रखा था ना, उसको भी हम चेक कर लेंगे। तो अभी देखिए हमारी जो सूजी है ना, वो अच्छी तरीके से फूल चुकी है और ये ज़्यादा थिक हो गया है। देखिए इस तरीके का, पर हमें इस तरीके का नहीं चाहिए। तो अब हमें इसमें ऐड करना है दूध और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो तो फ्रेंड्स, अब हमें जो दूध डालना है ना, वो एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो हमारा जो बैटर है काफ़ी ज़्यादा रनी हो जाएगा, यानी गीला हो जाएगा। फिर हमें जो इसकी मिठाई बनाएँगे तो उसको बनाने में दिक्कत आएगी। तो इसकी कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है वो मैं आपको दिखा दूँगी। आपको जितना भी दूध का ज़रूरत लगे ना, उस हिसाब से आप दूध डाल दीजिए। तो देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दूध डालती जा रही हूँ और इसका बैटर तैयार कर लूँगी। तो देखिए हमें इस तरीके का बैटर रखना है। तो अब हम इस तरीके से चम्मच से भर के और इस तरीके से गिराएँगे तो ये बिल्कुल टूटना नहीं चाहिए बीच में। और तो चलिए अब हमें क्या करना है, इसको हम गाजर का बिल्कुल कलर देंगे। और तो इसमें मैंने लिया है food कलर, थोड़ा सा बिल्कुल दो चुटकी, और इसको डाल के हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप बिना कलर के भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और हमारा बैटर कितना बढ़िया सा दिख रहा है। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स अब हमें क्या करना है, इसमें हम ऐड करेंगे मीठा सोडा, जिससे हमारा जो मिठाई बनेगी एकदम अंदर से सॉफ्ट बनेगी, फ्लफी रहेगी। तो देखिए इसको हमें तभी डालना है जब हमें मिठाई को बनाना हो। तो चलिए इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और फटाफट से चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने पैन में ऑयल गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था और इसको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तो इस तरीके से कोई भी स्टिक डाल के देखनी है। और इसमें हल्के से बबल्स जैसे आ रहे हैं, तो हमारा जो ऑयल है परफेक्ट है। और अब हमने जो बैटर बना के रखा था ना, उसको हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑयल का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है, ऑयल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म होगा तो हमारा जो बैटर होगा ना अंदर से कच्चा रहेगा और ऊपर से ये सिक जाएगा। तो इस चीज़ का हमें बहुत ध्यान रखना है। तो आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ये ऑयल जो है हमारा गर्म नहीं है। तो चलिए इसी तरीके से हम अपने बैटर को ना थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे। तो साइज आप जैसा भी चाहें उस हिसाब का रख सकते हैं। और इसमें जो डालते ही ये अपना शेप खुद ही ले लेता है, इसमें हमें कोई भी शेप नहीं देना पड़ता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो जितने भी स्पेस है आप उस, उस हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। और आपको अगर लग रहा है कि इसका जो है ना जो साइज है वो थोड़ा सा छोटा है या फिर मोटा सा ये लग रहा है, तो थोड़ा थोड़ा सा आप इस तरीके से इसको शेप भी दे सकते हैं। पर मैं ऐसे ही रखने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें इसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे सेकना है और बिल्कुल भी इसको छेड़ना नहीं है। और फ्रेंड्स अगर आप इस टाइम पे इसको छेड़ेंगे तो हमारी जो बैटर है ना वो टूट जाएगा और पूरी कढ़ाई में ये फैल जाएगा। तो इस चीज़ का आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। तो हमें जो इसको सेकेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है, इसको बिल्कुल छेड़ना नहीं है। तो देखिए अभी ये अपने आप से ऊपर तैरने लग गया है। तो थोड़ी सी मैंने गैस की फ्लेम जो है ना हाई कर दी है। तो हाई फ्लेम पे इसको हम थोड़ा सा सेक लेंगे। तो जब ये एक तरफ़ से अच्छे से सिक जाएगा तब हम इसको पलटेंगे। तो अभी भी ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अभी क्या ये बराबर सॉफ्ट ही रहने वाला है। तो अब हमें इसको बहुत ही सावधानी से पलटना है। तो आप देख सकते हैं दूसरी तरफ़ कितना प्यारा सा कलर आया है। और चलिए इसी तरीके से हम इसको पलट देंगे। तो एक चम्मच ले लेनी है, उसकी हेल्प से हम इसको पलटेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको याद दिला देती हूँ, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, जिससे हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ में वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप हमारी जो मिठाई है कितनी बढ़िया से बन रही है और ये अच्छी तरीके से फूलने भी लग गई है। तो हल्का हल्का सा इसको हम प्रेस करते हुए अच्छी तरीके से इसको सेक लेंगे। तो पहले मैंने इसको स्लो फ्लेम पे सेका है, उसके बाद में जब ये मैंने जब पलटी थी ना, उसके बाद में मैंने हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई किया है। तो दोनों तरफ़ से जब ये अच्छा सा कलर आ जाएगा तब हम, तब तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो चलिए इसी तरीके से हम उलटते पलटते अपनी मिठाई को बढ़िया तरीके से सेक लेंगे दोनों तरफ़ से। तो फ्रेंड्स, मेरे कहने पर एक बार इस मिठाई को आप ट्राई करके ज़रूर देखना और मेरी गारंटी है आपके घर में सभी को इतनी ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत ही ज़्यादा ये ऊपर से क्रिस्पी होती है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और अंदर तक ये बहुत ही ज़्यादा जूसी बनके तैयार होती है। तो देखिए हमारी मिठाई अच्छी तरीके से ये सिक चुकी है दोनों तरफ़ से। तो एक तरफ़ जो हमारी चाशनी है वो भी बढ़िया तरीके से रेडी है और इसमें हम गरम गरम ही इसको निकालते जाएँगे और डाल देंगे। तो चलिए हम इसको इसमें डाल देंगे, जिससे हमारा जो चाशनी है अच्छी तरीके से इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी, यानी कि चाशनी को सोख लेगी। तो इसको डालने के बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, कम से कम हमें 10 से 15 मिनट हमें अपनी मिठाई को इसी तरीके से चाशनी में रखना है। तो इसको डालने के बाद हम किसी भी चम्मच की हेल्प से इसको डिप कर देंगे, जिससे हमारी चाशनी जो है ना अच्छे से इसमें सोख ले। तो देखिए 10 से 15 मिनट बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि कितनी बढ़िया सी हमारी मिठाई बनके तैयार हुई है और कितनी जूसी है ये भी आप देख सकते हैं। अंदर तक इसमें जो चाशनी है ना अच्छी तरीके से फिल हुई है, यानी कि भर गई है। और अंदर से भी मैं आपको दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा ये बढ़िया सी मिठाई बनके तैयार हुई है, कितनी सॉफ्ट है और अंदर से कितनी बढ़िया सी जूसी सी बनी हुई है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरीके से अपने घर में मिठाई जब भी मन करे तो बना सकते हैं। तो बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए।